नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में गूगल पिक्सल 6A 5G वर्सिस शाउमी MI10T प्रो का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो पिक्सल 6A 5G में 5.99 इंच जबकी MI10T प्रो में 6.5 इंच की लेंथ मिलती है बात करें थिकनेस की तो पिक्सल 6A 5G में 0.35 इंच जबकी MI10T प्रो में 0.37 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी 6A 5G से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो पिक्सल 6A 5G में 178 ग्राम जबकी MI10T प्रो में 218 ग्राम का वेट देखने को मिलता है जोकी 6A 5G से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्पले को कमपेर करते हैं डिस्पले टाइप की बात करें तो पिक्सल6A 5G में OLED जबकी MI10T Pro में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है. Aspect Ratio दोनों फोन में सेम ही, 20 रेशियो 9 मिलता है. Display Size की बात करें तो, Pixel 6A 5G में 6.1 इंचर्स जबकी MI10T Pro में 6.67 इंचर्स मिलती है. Display Resolution दोनों फोन में सेम ही, 1080 by 2400 मिलता है. Screen to Body Ratio, Pixel 6A 5G में 82.21 प्रतिशत जबकी MI10T Pro में 85.15 प्रतिशत मिलता है. बात करें PPI Density की तो, Pixel 6A 5G में 431 प्रतिशत जबकी MI10T Pro में 395 प्रतिशत मिलती है. अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेश्टाएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो पिक्सल 6A 5G में दो कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा और आखिर में अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा देखने को मिलता है और MI10T Pro की बात करें तो इसमें तीन कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की wide angle primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में macro camera देखने को मिलता है बात करें video camera की तो pixel 6A 5G में 8 different type के features मिल जाते है और MI10T Pro की बात करें तो उसमें 10 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो pixel 6A 5G में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते है और MI10T Pro में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 10 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करे तो, Pixel 6a 5G में Mali G78 MP20 जबकी MI10T Pro में Adreno 650 मिलता है चिपसेट की बात करे तो, Pixel 6a 5G में Google Tensor और MI10T Pro में Qualcomm Snapdragon 865 मिलता है बात करे RAM की तो, Pixel 6a 5G में 6GB जबकी MI10T Pro में 8GB RAM मिलती है बात करे internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में same ही 128GB storage मिलती है expandable memory दोनों phone में नहीं है operating system की बात करे तो, Pixel 6a 5G में Android V12 जबकी MI10T Pro में Android V10 Q देखने को मिलती है बाटरी, Pixel 6a 5G में 4306 mAh जबकी MI10T Pro में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करे तो, दोनों phone में same ही 3 colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करे price की तो, Pixel 6a 5G 6GB RAM 128GB storage के साथ 43,999 रूपीस में मिल जाता है दोस्तों अब बात करते है प्रांजन गॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो, Google Pixel 6a 5G में 7 फायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Xiaomi Mi 10T Pro की तो उसमें 6 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है result की तो, डिस्प्ले में Pixel 6a 5G आगे है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में Mi 10T Pro आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Realme GT Neo 3 5G 150W All Limited Edition है दुसरा OnePlus 10T 5G है तीसरा OPPO Reno 3 है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy A72 है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना